नमस्कार, मैं शरद द्विवेदी और इस विशेष प्रस्तुति में आपका बहुत स्वागत करता हूं और आपको बताते हुए बहुत प्रसन्नता है कि आज इस कार्यक्रम में हमारे साथ भारतीय वांग्मय के, भारतीय मनीषा के एक ऐसे अद्भुत संत हैं जिनके बारे में जितना मैं कहूं उतना कम है। जैसा मैं अगर शायद बढ़ चढ़कर कहूं तो जैसे ईश्वर के लिए कहा जाता है कि कहाँ से स्याही लाई जाए और कहाँ से कागज़ लाया जाए, वो भी कम पड़ जाएगा, वैसी ही कुछ उनकी गाथा है। जो चार रामानंद परंपरा से जो आने वाले jagadguru हैं उनमें से वो एक हैं और 1988 से जहाँ तक मेरी स्मृति मेरा साथ देती है तब से वो इस पद पर हैं। और बहुत सारी बातें हैं। तुलसी पीठाधीश्वर हैं वो, पद्म विभूषण हैं, वेद उपनिषद जो हैं ऐसे मुखाग्र हैं और ऐसे शब्द झरते हैं कि क्या कहा जाए। और महत्वपूर्ण बात यह भी है कि राम जन्मभूमि को लेकर जिस तरह से न्यायालय में, सुप्रीम कोर्ट में उनकी गवाही हुई और जब माननीय न्यायाधीश ने कहा कि आप कैसे कह सकते हैं कि आ, मंदिर उसी स्थान पर है, तो उन्होंने ऋग्वेद की जिस परंपरा और जैमिनीय संहिता के माध्यम से वर्णित किया उसको, तो पूरा विश्व चमत्कृत हुआ कि अद्भुत है ये। और आज हमारे साथ rambhadracharya जी हैं, बड़ा सौभाग्य, प्रणाम कर रहा हूं आपको। चक्षु तो हम सबके पास हैं, लेकिन जो प्रज्ञा चक्षु हैं और जो अंतर चक्षु हैं, ये जगत उससे वंचित है। हम देख नहीं पाते, हम देखने का दावा कर रहे हैं। मेरे जैसे चक्षुवान तथाकथित भ्रम में भटक रहे हैं। इस पर एक आपकी टिप्पणी।
यह अंतश्चक्षु केवल भगवत कृपा से प्राप्त होता है।
वाह
इसी सूरसागर के मंगलाचरण में सूरदास जी ने कहा,
जी,
जाकी कृपा पंगु गिरलंघ अनहरे को सब कुछ दर्शाई।
तो ये इसी रूप में आपके माध्यम से हम सबको भी प्राप्त है वो चक्षु का ज्ञान और वो सारी प्रज्ञा। आप समाज को जिस रूप में देखते हैं आचार्यवर, कलिकाल है, बहुत सारी ऐसी घटनाएं भी हम सुनते हैं जो मन को खिन्न करती हैं, लेकिन इसके बाद भी आशा हमारी सबसे बड़ी नौका है जिसमें बैठकर हम आगे बढ़ते हैं। कैसे देखते हैं आप वर्तमान युग को?
अच्छा देख रहे हैं
जी।
भारतीय चिंतन निरंतर विकासवादी रहा है, ह्रासवादी नहीं।
जी जी।
और इक्कीसवीं शताब्दी तो हिंदुओं की शताब्दी है, इसमें हिंदुओं का बहुत अभ्युदय होगा,
हम्म हम्म
ऐसा मेरा अंतःकरण कहता है।
वाह। तो आप ऐसा मानते भी हैं कि बीच की जो सदियां रही हैं वहाँ हिंदुओं का अभ्युदय और उनका विकास अवरुद्ध हुआ?
हाँ, निश्चित।
जी। कारण क्या देखते हैं आप इसके पीछे?
विदेशी आक्रमण
जी।
और भारत में भी पनपने वाले उपधर्म, जिनके कारण हमको वेद की शिक्षा से विमुख किया गया और तभी हमारा पराभव प्रारंभ हुआ।
जी। जी। जी जी जी।
अध्यात्म विद्या विद्यानाम बाधा प्रवर्तामहम।
जी।
हमारे यहाँ अध्यात्म विद्या ही सबसे श्रेष्ठ विद्या थी
जी।
और बुद्ध ने और महावीर ने उसी पर कुठाराघात कर दिया कि आत्म तत्व है ही नहीं।
जी जी।
तो जब आत्म तत्व नहीं तो अध्यात्म कैसा?
जी।
आत्मानम अधिकृत्य प्रवर्तते इति अध्यात्मम न,
जी। जी।
इसीलिए हमारा पराभव हुआ।
जी जी। अब इस आत्म तत्व जिसका आप उल्लेख कर रहे हैं, इसके लिए आप जैसे संत तो प्रमुख प्रतिनिधि हैं ही, और आप किस तरह से देखते हैं? अभी आपको कहीं उसमें उन प्रयासों में कुछ कमी दिखती है?
नहीं, कोई कमी नहीं दिख रही।
जी।
मोदी जी अच्छा कर रहे हैं, अच्छा करेंगे।
जी जी जी। और अगर जी जी।
इसीलिए
हम्म
व्हाइट हाउस में भी मोदी जी ने दुर्गा सप्तशती का स्वर लहरा दिया
हम्म। जी।
और इंटरनेशनल योग योग दिवस हो गया।
जी।
सब कुछ तो हिंदुओं के अनुकूल हो रहा है।
हम्म हम्म।
असंभव से संभव हो गया। हमको राम जन्मभूमि मिल गई, भले वहाँ मेरा वक्तव्य काम आया, पर श्री राम जन्मभूमि मिल गई।
जी।
लोगों ने सोचा था कि एक सौ इकतालीस देश मुसलमानों के हैं, सब आक्रमण करके इस भारत को समाप्त कर देंगे, पर एक चिड़िया भी नहीं बोली विरुद्ध स्वर में।
जी जी जी।
तो हमारी सफलता ही तो है।
जी जी। क्या आप ये भी मानते हैं कि देश का जो अल्पसंख्यक समुदाय है वो भी इन चीज़ों के विरोध में नहीं है और वो भी चाहता है कि एक समावेशी धारा जो सनातन परंपरा का हिस्सा रही है उसके साथ वो भी बहता रहे?
वो चाहे तो अच्छी बात है, पर मुझे विश्वास कम है।
हम्म हम्म हम्म। विश्वास आपको कम लगता है। इसके पीछे आप बाहरी शक्तियों को देखते हैं जो बरगलाती हैं?
बाहरी शक्तियां और इनकी मानसिकता भी।
जी जी। मानसिकता भी आप देखते हैं कि एक बड़ा कारण है। अभी आपका एक और बहुत महत्वपूर्ण वक्तव्य रहा है कि जो जिसको हम पाक अधिकृत कश्मीर कहते हैं, पाकिस्तान के तथाकथित उनके अधिकार क्षेत्र का जो दावा आता है उस कश्मीर की, कि वो जल्दी ही भारत का हिस्सा होगा।
इसीलिए हमने विगत 12 जनवरी से 20 जनवरी तक एक हज़ार आठ कुंडी हनुमान महायज्ञ किया।
जी।
ये त्रेता के विश्वामित्र के यज्ञ के पश्चात पहला यज्ञ था।
वाह। जी।
प्रत्येक यज्ञ में कोई न कोई कामना होती है, पर इस यज्ञ में कोई कामना नहीं थी।
जी। जी।
इदम राष्ट्राय नमः।
वाह वाह वाह। तो राष्ट्र की ही आराधना रही इसमें। जी।
इसलिए निश्चित है इस यज्ञ का दूर दूरगामी परिणाम होगा और पाक अधिकृत कश्मीर हमें मिलेगा ही मिलेगा।
जी जी।
मैं आश्वस्त भी हूँ, विश्वस्त भी
वाह वाह। ऐसे भी दावे सामने आ रहे हैं कि पाकिस्तान तो विखंडित होगा।
होगा।
जी जी। आप देखते हैं कि इस तरह की घटनाएं भी घट सकती हैं। एक आपका ध्यान मैं आकर्षित करना चाहूँगा कि इस समय जो युवा शक्ति है वो काफ़ी भ्रमित है।
मुझे तो नहीं लगता।
नहीं लगता आपको?
नहीं।
जी, कारण?
कारण है कि युवक इस समय लोग युवकों को समझ नहीं पा रहे हैं,
जी।
न तो संत समझ पा रहे हैं और न नेता समझ पा रहे हैं।
हम्म। जी।
युवक बहुत अच्छा है, बहुत आध्यात्मिक हो चुका है और विखंडित नहीं है।
जी। जी।
कतिपय लोग विखंडित करवा रहे हैं उनको, वो विदेशी ताकतें करा रही हैं,
जी जी जी।
जो बलात्कार आज हो रहे हैं।
हम्म।
भारत का जो मूल युवक है, जो मूल भारतीय है, वो विखंडित नहीं है, वो अखंडित ही है।
हम्म। हम्म हम्म। जी। और जिस तरह की घटनाएं, चाहे वो नशे को लेकर हों या तमाम चीज़ें।
मैंने प्र, प्र, आपके इस प्रश्न का उत्तर दे दिया कि जो भी दुर्गुणों का आरोप युवकों में किया हो रहा है वो विदे, विदेशी विदेशी शक्तियों के कारण हो रहा है।
जी। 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 कई ऐसे प्रश्न सामने आते हैं देश के, जहां ऐसा लगता है कि धर्म सत्ता को सामने आकर स्पष्ट रूप से मार्गदर्शन करना चाहिए। आप जैसे संत तो हम देखते हैं कि बहुत प्रखर रूप में आते हैं, लेकिन कई बार संतों की वाणी भी थोड़ा भ्रम में।
मैं और किसी की टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने वक्तव्य के लिए उत्तरदायी हूँ।
जी। जी। हम्म, हम्म,
जो मेरा कोई भी मेरा वक्तव्य अशास्त्रीय नहीं होता और राष्ट्र विरुद्ध नहीं होता।
जी। जिस तरह से बागेश्वर धाम जी को लेकर दो शंकराचार्यों के भिन्न भिन्न मत सामने आए।
कौन दो शंकराचार्य?
जी, अविमुक्तेश्वरानंद।
अभिमुक्त अभिमुक्तेश्वरानंद शंकराचार्य हैं कहाँ?
जी।
कोर्ट ने मना, कोर्ट ने यथास्थित रहने की, की अनुमति दी। वो शंकराचार्य नहीं, नॉट शंकराचार्य.
जी। तो इसको हम न्यायालय, न्यायालयीन परिप्रेक्ष्य में, जुडिशरी कॉन्टेक्स्ट में माने कि धर्म सत्ता के कॉन्टेक्स्ट में माने?
दोनों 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 अभी शंकराचार्य नहीं है।
दोनों दृष्टि से वो नहीं है। जी।
आप एक बात सोचिए
जी।
कि इन्होंने अपने गुरु के मरने के पश्चात नारायण बलि दिया
जी।
और दशगात्र किया।
जी।
क्या सन्यासी के लिए नारायण बल दी जाती है?
जी, प्रश्न है। जी। जी।
इसका उत्तर ही नहीं दे सकते।
जी।
इसका उत्तर यह है कि उनका उनकी मृत्यु सहज नहीं हुई, उनकी मृत्यु करवाई गई, ऐसा मुझे लगता है।
बड़ी बात आप कह रहे हैं, एक बड़ा आपका ये प्रश्न है और एक बड़ा आरोप भी अगर।
संन्यासी को, संन्यासी के यहाँ दशगात्र नहीं होता, षोडशी उसकी होती है।
जी
इन्होंने दशगात्र भी कराया, तेरहवीं की नारायण बलि दी।
जी जी जी, बहुत बड़ी बात आपने कही है, बहुत बड़ा प्रश्न भी आपने उठाने की बात कही है। बागेश्वर धाम को लेकर जिस तरह से एक बहस छिड़ी, हालांकि उसके पक्ष में लोग अधिक खड़े हुए और कहा यह गया कि सनातन परंपरा के मूल को जानने की जिज्ञासा और प्रबल हुई, आप पूरे प्रकरण को किस तरह देखते हैं?
मैं तो यही देखता हूँ, जो कुछ वो, वो बागेश्वर पीठाधिपति मेरे शिष्य हैं, मैंने ही उनको दीक्षा दी है राम मंत्र की, और बागेश्वर उस बालक ने कोई गलती नहीं की है।
जी, जी, जी,
हिंदुओं का जो हिंदू अपने घर से बाहर चले गए थे उनकी घर वापसी कराई दो चार की, इसलिए लोग तिलमिला गए और व्यर्थ की प्रलाप की पद्धतियां अपना अपना ली।
जी, जी जी। जो चमत्कार को लेकर एक बहस छेड़ने की कोशिश हुई।
नहीं, चमत्कार नहीं, वो तो उनको उनके पूर्वज और गुरुजनों का उन्हें जो प्रसाद प्राप्त था वही वो वितरित कर रहे हैं चमत्कार के।
जी, जी जी, आपके बहुत प्रिय शिष्य हैं वो। आपने एक बड़ी महत्वपूर्ण बात ये भी कही कि भोपाल का नाम जब आपने तमाम उत्तर प्रदेश के कुछ प्रमुख शहरों के, इलाहाबाद जब प्रयागराज हो सकता है, और भी आपने कुछ उदाहरण दिए, तो भोज
अरे मैं सही कह रहा हूँ, जब इलाहाबाद प्रयाग हो सकता है, जब फैजाबाद अयोध्या हो सकता है, जब होशंगाबाद नर्मदा नगर हो सकता है, तो भोपाल भोजपाल क्यों नहीं हो सकता?
जी, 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 जी जी। और भोज एक अद्भुत शासक रहे हैं, संस्कृति के मनीषी ध्वजवाहक रहे हैं, तो उनका नामकरण निश्चित तौर पर भोपाल और इस राजधानी की गरिमा को बढ़ाएगा।
निश्चित।
जी जी। किस तरह से आप याद याद करते हैं भोज को, क्योंकि हमने सुना आपने बड़ी सुंदर इस पर टीका की है, टिप्पणी की है। आज ही मुझे ज्ञात हुआ जब मैं आपके अनुयायियों के साथ बात कर रहा था।
तो मैं पूरी बात क्या बताऊँ, तो पूरे पूरे वक्त मैं मैं भोजराज को जितना कुशल शासक मानता हूँ उतना ही कुशल शास्त्रों का अनुशासक भी मानता हूँ,
जी, हाँ हाँ हाँ, बहुत सुंदर आपने शास्त्रों का अनुशासक, ये शब्द मैंने इसके पहले कभी <laughs> सुना हो मुझे याद नहीं आता, लेकिन सुनकर तरंगित हो गया मन कि उतने ही कुशल शास्त्रों के वो अनुशासक हैं। आप
क्योंकि भोज भोज भोजराज की दो रचनाएं मिलती हैं, सरस्वती कंठाभरण और पातंजल योग सूत्र पर वृत्ति, और दोनों ही अपूर्व हैं।
जी जी, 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 जी जी
यदि भोजराज की वृत्ति न होती तो कदाचित योगर्षि रामदेव स्वामी भी इतना प्रचार पातंजलि योग का नहीं कर पाते।
जी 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 जी। आ, आपके बारे में जब मैं पढ़ रहा था तो आ, तीन वर्ष की उम्र में आपने एक बड़ी सुंदर सी कविता लिख दी थी और बड़ा उसके भाव मेरे मेरे मन के अंतर तक छू गए कि आपने कृष्ण के पक्ष में खड़े होते हुए, बालक कृष्ण के पक्ष में खड़े होते हुए कहा कि हे माँ यशोदा, क्यों इतने इतने कठोर रूप में आप उनका हाथ पकड़ रही हैं, ऐसा मत करिए उनके साथ। ये जो भाव रहा, ये निरंतर सृजन यात्रा आपकी रही, कैसे इस पर भी एक छोटा सा आपका जी।
ये तो स्वाभाविकता है।
जी हम्म जी।
माँ यशोदा नहीं, मैं मैंने ब्रज गोपी ने भगवान कृष्ण को सताया, तब मैंने कहा था मेरे गिरधारी से काहे को लड़ी,
काहे को लड़ी, जी जी।
तू तरुणी मेरो गिरधर बालक, काहे मुस्कात खरी, काहे भुजा पकड़ी, शिशुक शिशुक मेरो गिरधर रोवत, तू मुस्कात खरी।
आहा जी जी आप समझ सकते हैं कि तीन वर्ष की उम्र में ये अध्यात्म की अजस्र धारा मंदाकिनी के बहुत सुंदर तट पर आपका आश्रम है आचार्यवर का, और तीन वर्ष की आयु में इतना सुंदर एक कविता का स्वर फूट पड़ा था। आपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बड़ी प्रशंसा की और अब गृह केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी कह चुके हैं कि एक जनवरी को भव्य राम मंदिर भी पूरे विश्व पटल पर।
हाँ बन जाएगा। चौदह जनवरी को उसका हम लोग उद्घाटन करेंगे। चौदह जनवरी को गर्भगृह में रामलला पधार जाएंगे।
जी, एक अभूतपूर्व घटनाक्रम होगा, एक अद्भुत भारतीय।
निश्चित उसी समय मेरा अमृत महोत्सव भी होगा, मेरे शरीर शरीर का पच मेरा पचहत्तरवां वर्ष होगा।
अरे वाह जी
तो वहीं इस बार इस बार हमने सालासर में उत्सव किया था, उस बार अयोध्या में ही करेंगे।
जी
एक हज़ार आठ कुंडी हनुमान महायज्ञ उस बार करेंगे, वहाँ करेंगे।
अरे वाह, आप हमेशा बहुत ही आशावादी रहे राम मंदिर के निर्माण को लेकर। क्या तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में?
निश्चित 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 निश्चित।
कारण आपको क्या लगता है, उनके कार्य ही सबसे प्रमुख?
का उनके कार्य ही कार्य और कर
जी, मध्य प्रदेश, मध्य
गुण गुणा पूजा स्थानम गुण से न लिंगम न बजा
वाह, मध्य प्रदेश में जरूर 2018 में परिवर्तन घटा, लेकिन कैसे आप देखते हैं यहाँ की सरकार कैसे काम कर रही है?
सफल है, अच्छा कर रही है
जी
और अच्छा करना चाहिए।
जी, फिर ये आपका एक गुरु का बहुत महत्वपूर्ण मार्ग निर्देशन तत्व भी है कि और करना चाहिए। जिस तरह से हमारी शिक्षा प्रणाली है, क्योंकि आप एक अद्भुत शैक्षणिक संस्थान के कुलाधिपति भी हैं,
मैं शिक्षाविद भी हूँ।
शिक्षाविद हैं, आपकी पुस्तकें अब 22 भाषाओं के ज्ञाता, 240 से अधिक पुस्तकें, 225, जी देखिए ये भी मुझे अपडेट किया गया।
दो सौ पच्चीस।
किस तरह से हमारी शिक्षा प्रणाली में नई शिक्षा नीति की बात है, सनातन परंपरा का समावेश किस रूप में हो? शिवराज जी ने अभी कहा है रामायण पढ़ाने के बारे में, गीता पढ़ाने के बारे में सरकार आगे बढ़ेगी।
नहीं, नवीन नवीन शिक्षा ने मैंने पढ़ ली है, उसमें प्रयास है आध्यात्मिक, आध्यात्मिकता के सन्निवेश का,
जी। जी जी
अच्छा प्रयास है।
जी, अच्छा प्रयास है उसको। जी जी। धर्म संसद जैसी एक अवधारणा हमेशा बहुत आकर्षित करती है, लेकिन उसकी मान्यता पूरे भारत में हो, ऐसी एक धर्म संसद की स्थापना जहां से हमें निवारण तुरंत मिले, जैसा आपने अभी शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद जी के बारे में कहा। जी,
धर्म संसद तो बनी हुई है, कुंभ में सब निर्णय होते हैं, अभी आज भी होते हैं।
निर्णय होते हैं। जी जी, और उसका कुछ सबल उसको बनाने के लिए और उसकी।
हाँ, हम लोग यत्न करेंगे।
जी जी, मैं प्रणाम करता हूँ आपको, बहुत हृदय से धन्यवाद करता हूँ। तो ये थे आचार्य rambhadracharya जी, इनको आपने सुना और क्या कहूँ इनके बारे में, मैं क्या टीका और भाष्य इनके कहे पर करूँ। इन्होंने बहुत स्पष्ट, बहुत साफ शब्दों में अपनी तमाम बातें कही हैं और हर में, हर उनकी बात में निश्चित तौर पर एक अद्भुत आशा का उद्घोष हमें बार-बार दृष्टिमान हुआ है, नजर आया है। तो बहुत धन्यवाद कि आपने भी धैर्यपूर्वक इस चर्चा को सुना। नमस्कार।